हंटिंग और पोचिंग ये दो ऐसी एक्टिविटीज हैं जो कि इतिहास से ही जानवरों के लिए सबसे बड़ा खतरा बन के सामने आई हैं। और इसी का एग्जाम्पल है राइनोस के प्रेशियस हॉर्न्स का घटता एवरेज साइज। जी हाँ दोस्तों, ट्वेंटिएथ सेंचुरी में जहां इस मैमल की पॉपुलेशन पांच लाख से ज्यादा हुआ करती थी, वहीं ट्वेंटी ट्वेंटी आते आते पच्चीस हजार के करीब रह गई है। और ऐसा इसलिए क्योंकि कई देशों में स्पेशली एशियन सोसाइटीज जैसे वियतनाम और चाइना में राइनो हॉर्न्स को प्राइज्ड पोजेशंस माना जाता है। एक रिसर्च में 1886 से 2018 के बीच लिए गए राइनोस की फोटोज को कंपेयर किया गया तो पाया गया कि समय के साथ साथ खुद ही राइनोस का हॉर्न साइज कम हुआ है, जो कि एक नेचुरल अडेप्टेशन का साइन है। यहाँ नोट करने वाली बात है कि राइनोस का ह्यूमंस के अलावा कोई भी और प्रेडेटर नहीं है और एनिमल्स में भी ये अडेप्टेशन पहली बार नहीं देखा गया है, बल्कि अफ्रीका के फीमेल एलिफेंट्स में टस्क की घटती संख्या भी अडेप्टेशन का ही एक मेजर एग्जाम्पल है। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर लिखें।
ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए PathFinder को अभी सब्सक्राइब करें।